ओम सिरीगनी सायनम दोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज एकीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छे अगस्त मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आप के लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो यदि आप वेवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है आवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको क्याम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तों साथ इसाथ कोई प्रत्यासित आये या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आये का अच्छे से प्रियोग करें जैसे यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाख में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबाबित करने के लिए स आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तो रचनात्मक कारों के पृति आज आपका रुजहान बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दें अपनी रचनात्मकता से अपने घ धनलाब भी आज आपको हो सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती है अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिव पारिक इस्तित्यां तनावपूर्ण हो सकती हैं जिसकी वज़े से घर में बिखराव का माहूल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मेदारियों को नि पडोसी उन्हें सांती प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगी रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी ट पलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा दोस्तो कारे भार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी नकारात्म के व प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाव आपके प्रेम जीवन में नकारात्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पानी की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आप आपको एक प्रेत्म के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवेशाय के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर बजार में निवेश करना नाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे टोट का चैरी से संबंदित कोई अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का शुक मिल सकता है आपकी आमंदन कायदा होगा आपको अपने कामों के लिए श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वैपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्च की भी अधिकता रहेगी शावधन रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संबंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्यां उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवशक है जिससे समय रहते किसी भी तरह की अनहुनी को रोका जा सके शावधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखेने के लिए आप योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाई क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक धागे में चार मिर्चे डालें उसके उपर एक नीबू डालें और फिर उसके उपर आप तीन मिर्चे और लगाएं जा दोस्तो इसके बाद आप भगवान बजरंग बली का इसमरन करते हुए इसे घर और वेवैसाई के दरवाजे पर लटगा दें जा दोस्तो ऐसा करने से नकारतमक्ता खत्म हो जाएगी और सकारतमक्ता का संचार होगा और आपको धन सुक संपत्ती की और आपको ऐसा करने से अवश्य ही विशेस लब प्राप्त होगा या दोस्तो भगवान बजरंग बली का अश्रबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्पोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद